नमस्कार वंदे मात्रम भारत माता कीजे मूवी में चाहे मैं इसी पी राठोर बनू लेकिन असल जिंदगी मैं मैं गुलफाम हसन ही रहूंगा पीके में चाहे मैं हिंदु धरम की मजाक बनाओ लेकिन मक्का जाके शैतानों के लिए कंकर इखठे करूंगा भारत मैं डरता हूँ लेकिन तुर्की जाकर बहुत से फिल करूंगा और मैं कोई नहीं बॉलिवुड का सो कॉल परफेक्स्टनिस्ट और भांड आमीर खान ही कहलाऊंगा आपने सही सोचा ये दो कॉड़ी के भांड आमीर खान के लिए ही है ये वीडियो उनके मुँपर जो खुशी मैंने देखी मुझे ऐसा लग रहा था जैसे उनकी बीवी का वहाँ पर उन्होंने निकाह तै कर दिया है इतने खुश कभी वो भारत में शायद ही दिखते हैं तो सबसे पहले मैं नरेंद्र मूदी जी को निवेधन करना चाहती हूँ कि जब भी ये दो कोड़ी का भांड वहां से आए तो सबसे पहले इसको गवर्मेंट की जो कॉरेंटाइन होस्टेल है वहां 14 दिन के लिए डाल दिया जाए दूसरा के तुर्की वो कंट्री है जहाँ पर पाकिस्तान को फंडिंग होती है ISISI को वो लोग फंडिंग करते हैं आतंकवादियों के खाने पीने के पैसे देते हैं और भारत का सबसे बड़ा दुश्मन देश है तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये जिहादी सोच वाले लोग अगर वहां जाते हैं हमारे देश से और वहां से क्या प्रोपोगॉंडा सेट करके यहां पर आएंगे तो मुझे लगता है कि मोदी जी को इसको थर्ड डिग्री के लिए अप्रूवल देना चाहिए और इसके मूँ से उगलवाना चाहिए कि वो वहां क्या करने गया था क्यूंकि आज हमारे देश में हिंदूों को अभी भी इतनी अकल नहीं आ रही है क्यूंकि पीके में जब उसने एक गाल पर उसने कृष्ण भगवान लगाये थे दूसरे गाल पर उसने हनुमान जी लगाये थे तो क्यूं यहां पर एक गाल पर उसने मक्का का सीन नहीं सबसे बड़ी हाइट तो ये थी उस फिल्म की जो लोग घर में अकेली बकरी को नहीं छोड़ते उस फिल्म में इतना बड़ा किरदार दिखा दिया सरफरास नाम था जिसका पीके में कि वो एक हिंदू लड़की के छोड़ने के बावजुद उसकी रहा देखते देखते मिलना चाती हूं कि कटवाने की आदत आप लोगों को बचपन से होती है बचपन में कुछ और कटवा लेते हो और बड़े होकर देश की नाग कटवाते हो तो तुम जैसे निकमों से और गद्दारों से और कोई उम्मीद नहीं है लेकिन अभी भी अगर हिंदू नहीं समझ तो फिर मैं जैसे हर बार बोलती हूं आगे जाकर सिर्फ हिंदू भुकतेगा मैजोरिटी में से माइनोरिटी में आते देर नहीं लगेगी अभी भी संबल जाओ वंदे मातरम